Trigonometry for 10th class chapter 8.1 question number 1 part 3. Cos 45 degree divided by sec secant 30 degree plus cosec 30 degree की वैल्यू हमें फाइंड करनी है। Evaluate the following. Now अब यहाँ पर वेरी सिंपल, पहले की तरह आपको cos 45, secant 30 और cosec 30 की वैल्यू को जानना है। तो सिंपल आप जो बेसिक एंगल्स आपको बढ़ाए गए हैं introduction में उसे आप देखें तो आप जानते हैं कि cos 45 की वैल्यू वन अपॉन टू होती है, cos 30 की वैल्यू रूट थ्री बाई टू होती है और sin 30 की वैल्यू वन अपॉन टू होती है। अब प्रश्न उठता है कि सर यहाँ पर cos 30 तो दिया ही नहीं था और sin 30 भी दी नहीं गए थे, तो हमें इसकी वैल्यू लिखने की ज़रूरत क्या है? इस, इसका अर्थ ये है कि cos 45 हमें मालूम है one upon root under root two होता है। अब यहाँ पर सीकेंट 30 चाहिए था और सीकेंट 30 को याद करना थोड़ा सा मुश्किल होता है, पर cos 30 हमें मालूम होता है कि रूट थ्री बाई टू है, तो cos 30 के जस्ट अपोजिट कर ले हम तो सीकेंट 30 निकल आता है। तो सीकेंट 30 जो है वो two by under root three. उसी तरह से कॉसेक 30 को निकालना थोड़ा सा मुश्किल है, या याद करना, मेमोराइज करना दिक्कत है, या भूल भी जाते हैं बच्चे, पर sine 30 you know half होता है और साइन 30 का जस्ट रेसिप्रोकल जो है वो कॉसेक है, सो कॉसेक 30 जो है वो 2 होगा। अब ये वैल्यूज हमारे पास मिल गई है। अब इन वैल्यूज को यहाँ पर हम पुट कर देते हैं। सो सिंपल cos 45 की वैल्यू को पुट कर दिया, sin secant 30 की वैल्यू को पुट कर दिया, प्लस cosec 30 को वैल्यू पुट कर दिया। यहाँ पर आप देखें कि जो डिवाइड दिया गया है वो डबल डिवाइड है, तो आपने इस चीज़ को ध्यान में रखना है कि अपर वाले डिवाइड्स और नीचे वाले डिवाइड के बीच में जो मेन डिवाइड है उसको आपने गौर से देखना है। रीज़न उसका ये होता है क्योंकि हमें उसे सोल्यूशन हम उसी प्रकार से निकाल पाएंगे। अब नीचे वाले में देखें two under root three plus two, उसमें एलसीएम रूट थ्री ले लिया गया तो two plus under root, two under root three बन गया। अब यहाँ पर मेन जो है ये जो रेड कलर से लिया गया ये मेन डिवाइड है, तो अपर वाले पोर्शंस और नीचे वाले पोर्शन को हम डिवाइड को ब्रेक करने का रूल ये होता है कि उसे हम चेंज कर देते हैं और मल्टीप्लिकेशन में फॉर्म में ले आते हैं। तो उससे क्या होता है कि जो नीचे वाले डिवाइड्स हैं वो उलट जाते हैं ना। इस प्रकार से one upon under root two multiply root three by two plus two under root three. यहाँ पर क्या हुआ कि जो मेन डिवाइड है उसके नीचे जो संख्या लिखी गई उसको हमें उलट दिया गया और मल्टीप्लिकेशन का साइन आ गया। दिस ये बच्चे सभी जानते हैं, फिर भी इसे आप गौर से देख लें। अब यहाँ पर सिंपल रूट थ्री को आपने मल्टीप्लाई कर देना है वन के साथ, और नीचे जो टू अंडर रूट टू है उनको मल्टीप्लाई करना है two plus two under root three के साथ, राइट। अब ऐसे सम्स को बनाने के थोड़े से ट्रिक्स आपने सीखने हैं। अभी यहाँ पर हमने इसको मल्टीप्लाई कर दिया तो two under root two plus two under root six हो गया। रीजन इज कि अंडर रूट टू को अंडर रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो अंडर रूट सिक्स हो जाएगा। अब ये सम को सॉल्व करने के लिए हमने <clears throat> नाइन्थ में भी पढ़ा था कि ऐसे संख्याओं को सॉल्व करने का तरीका ये होता है कि जो नीचे संख्या दी गई है two under root two plus two under root six और ये प्लस में है, तो हमने क्या करना है कि यही संख्या इसी को लेकर हमने इसके नेगेटिव अपोजिट जो साइन है उन संख्याओं से लेकर दोनों साइड हमने इसे मल्टीप्लाई कर देना। अब यहाँ पर हम इस एक्सप्रेशन को इस प्रकार से लिखते हैं तो सब में कोई तब्दीली या कोई नई चीज़ नहीं लिख रहे हैं। Two under root two minus two under root six को हमने डिवाइड सेम संख्या से की है, two under root two minus two under root six से, ये दोनों कैंसिल हो जाए तो हमें प्रीवियस वैल्यू मिल जाती है। ऐसा करने का रीज़न ये है क्योंकि जो नीचे टू अंडर रूट टू और two under root seven six under root six और two under root two minus two under root six है, ये एक फार्मूले में तब्दील हो जाता है। ये फार्मूला ए प्लस बी और ए माइनस बी का होता है, इसे A square minus B square कहते हैं। इसे हमें सॉल्व करना आसान हो जाता है, <clears throat> राइट। अब यहाँ पर ए की जगह पर टू अंडर रूट टू है और बी की जगह पर टू अंडर रूट सिक्स है, जो ए प्लस बी और ए माइनस बी के फार्मूलों में नजर आ रहा है। तो इसे हम A square minus B square में कन्वर्ट कर देते हैं। तो अब अपर साइड को पहले देखें तो रूट थ्री जो है वो two under root two minus two under root six के साथ मल्टीप्लिकेशन हो जाएगी, राइट, इस प्रकार से। और नीचे जो है वो A plus B multiply A minus B के फॉर्मूले में फिट हो जाएगा। सो टू अंडर रूट टू जो है उसका whole square minus two under root six का होल स्क्वायर हो जाएगा। तो अब नीचे वाले टू अंडर रूट टू और minus two under root seven six को या सिक्स को हम चेंज कर दें तो हमें मालूम है कि अगर टू अंडर रूट टू को का होल स्क्वायर हो, उसे ब्रेक करना हो तो टू को टू से मल्टीप्लाई करेंगे फोर और अंडर रूट टू को अंडर रूट टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो two, so four into two that is eight होगा। इसलिए थोड़ा सा आपने इससे पेशेंस रखते हुए इस सम को बनाने की कोशिश करनी है। तो यहाँ पर आपका आंसर जो है रूट थ्री को पहले हम लोग रूट टू रूट टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू अंडर रूट सिक्स हो जाएगा और उसके आगे टू रूट सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू अंडर रूट एटीन हो जाएगा, क्योंकि थ्री को सिक्स से मल्टीप्लाई करना है। नीचे क्या होगा, नीचे आप देखेंगे टू अंडर रूट टू को होल स्क्वायर है जो हमने यहाँ पर ब्रैकेट्स में बनाया है स्क्वायर बॉक्स में, उसकी वैल्यू एट आ जाएगी। और the same way two under root six का होल स्क्वायर है तो टू टू फोर और under root six under root six जो है सिक्स ही होंगे तो फोर इंटू सिक्स हो जाएगा। अब इसे और फर्दर सॉल्व कर ले तो आप देखें कि जो 18 है, 18 का फैक्टर क्या हो रहा है, three into three into two, इसका मतलब है कि यहाँ से थ्री अंडर रूट से निकाला जा सकता है। सो, हम इस प्रकार से इसे इस पर लिख सकते हैं कि two under root six, now अब नीचे four into two that is eight minus six, four into six that is twenty four. अब यहाँ से थ्री को निकाल दिया जाए बाहर तो आपका आंसर क्या होता है, two under root six minus two, three को बाहर कर लिया गया अंडर रूट टू, नीचे में माइनस ट्वेंटी सिक्सटीन हो गया, क्योंकि ट्वेंटी फोर की जो साइन है वो बड़ा संख्या है, उसे माइनस करने पे हमें माइनस साइन लिखना पड़ता है। अब यहाँ पर आप देखिए <clears throat> कि हमें two under root six minus two into three that is six under root two minus divided by minus sixteen, ये आंसर हमारा बन रहा है। लेकिन इस आंसर को थोड़ा सा और हम एक्सप्लोर करते हैं और यहाँ से देखिए टू को हमने कॉमन ले लिया। जब टू कॉमन लेंगे तो अंडर रूट सिक्स अंदर बच जाएगा, माइनस सिक्स में से टू निकल जाएगा दैट इज थ्री बच जाएंगे, थ्री अंडर रूट टू हो गया और नीचे में माइनस सिक्सटीन है। अब यहाँ से टू और सिक्सटीन को हम काट सकते हैं, टू वन जा टू एंड टू एट जा सिक्सटीन। तो हमारे पास फाइनल रिजल्ट क्या आ गया, under root six minus three under root two divide by minus eight. But यहाँ पर आप आंसर्स को ओके कर सकते हैं, पर मैं मोस्टली देखा ये गया है कि कोई भी संख्या जब आप आंसर लिखते हैं कि नीचे में नेगेटिव साइन हो तो उसे हटा दिया जाए। कोई नीचे में नेगेटिव साइन एट के साथ रखना वो आपके सॉल्यूशंस को प्रॉपर नहीं दिखाता, इसलिए यहाँ से नेगेटिव को साइन को हटाना है। तो नेगेटिव साइन को हटाने का यही तरीका होगा कि आप अपर वाले साइन को बदल दें। सो माइनस कॉमन ले लिया जाए अगर ऊपर वाले से तो माइनस तो थ्री अंडर रूट टू और माइनस अंडर रूट सिक्स बच जाता है, और ये माइनस और माइनस जो है दोनों कैंसिल हो जाएंगे। सो आपका रिजल्ट जो है, आपका जो फाइनल आंसर है वो है three under root two minus six minus under root six divide by eight, and this is the answer. थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशंस है बट ईजी है। जिसे बेसिक मैथ आता है, जिसे डिवाइड करना, एलसीएम कॉमन लेना आता है, अंडर रूट निकालना आता है, उसके लिए ये सब बहुत आसान है। थोड़ा सा लेंदी है बट ईजी है। तो मैं समझ सकता हूँ कि इसे आप अच्छी तरह से पॉज करके इसे उतार लेंगे और प्रैक्टिस करेंगे, आपका आंसर्स आपको मिल जाएगा। So thank you, thank you, thank you very much.